सबसे पहले हम बात करेंगे टाइटन कंपनी लिमिटेड के बारे में। सो एक ऐसे स्टॉक है जो कि कभी आपको रुकने का नाम नहीं लेगा। जब भी देखोगे तो बाज़ार में तेज़ी हो या फिर बाज़ार में गिरावट, ये स्टॉक आपको एक तरफा ऊपर की ओर ही जाते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसके सिर्फ फ्राइडे के दिन की परफॉर्मेंस को देखोगे तो थोड़ा बहुत आपको प्रेशर देखने को मिलेगा, मतलब लाल निशान देखने को मिला होगा। लेकिन बाकी अगर पिछले और कुछ टाइम की परफॉर्मेंस को देखोगे तो उन परफॉर्मेंस से आपको इन स्टॉक में एक पॉजिटिव तेज़ी आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि पिछले एक मंथ की बात करें तो लगभग तीन साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी, सिक्स मंथ में एटीन परसेंट, और अगर हम एक साल की परफॉर्मेंस की बात करें तो एक साल में दोस्तों टाइटन जैसे स्टॉक अगर हमें ट्वेंटी थर्टी परसेंट की भी नेट रिटर्न बना के देता है तो उस रिटर्न को भी बाजार अच्छी तरह से अप्रिशिएट करता है, यानी कि बहुत ही उसे कमाल के रिटर्न, रिटर्न के हिसाब से कंसिडर किया जाता है। और इसने तो दोस्तों एक ब्लू चिप कंपनी होने के बाद भी लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास एक बहुत ही धमाकेदार रिटर्न बना के दिया, जो कि ऐसे कंपनी के शेयर होल्डर के लिए ये तो बहुत ही कमाल के रिटर्न है, जो कि सेफेस्ट रिटर्न ये स्टॉक आपको बना के देते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप इसके पाँच साल के परफॉर्मेंस को देखोगे तो है तो एक ब्लू चिप कंपनी, तीन सौ तीन लाख करोड़ की मार्केट कैप है, लेकिन अगर आप इसके रिटर्न को देखोगे तो नियर बाय तीन सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न है। तो इसने बहुत ही खतरनाक परफॉर्मेंस दिखा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, फ्यूचर में भी, यानी कि अगर हम लॉन्ग टाइम के हिसाब से बात करें तो आने वाले लॉन्ग टाइम में भी टाइटन कंपनी शायद से आपको इसी प्रकार के परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिल सकते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप देखोगे ये स्टॉक हमेशा जब भी आप देखोगे कि यहाँ पे भी हम जब, जब हमने स्टॉक को यहाँ पे देखा था तब ये स्टॉक टॉप पे था, ऑल टाइम हाई पे दो हज़ार पे, फिर ढाई हज़ार पे आया तब भी स्टॉक ऑल टाइम हाई पे था, फिर इसने तीन हज़ार को ब्रेक किया, तब सबको लगा कि अब तो तीन हज़ार क्रॉस कर दिए, अब तो स्टॉक बहुत टॉप पे है। फिर भी आपने देखा आज ये स्टॉक चार हज़ार के करीब आसपास है। जो अच्छे कंपनी होते हैं वो हमेशा जो लेवल आपको देखने को मिलता है वो उनके टॉप लेवल बिल्कुल भी नहीं होता है, वो स्टॉक उस लेवल से भी, उस टॉप से भी आपको और भी टॉप बनाते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। सो टाइटन कंपनी में दोस्तों ये स्टॉक या फिर ये कंपनी अगर आपके पास है तो भी, अगर आपके पास नहीं है तो भी कल के दिन यानी कि मंडे के दिन हमारे बाजार फिर से ओपन होने जा रहा है, तो ये स्टॉक सबसे पहले आपके फोकस के ऊपर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें फ्राइडे के दिन बाजार क्लोज होने के बाद इस कंपनी ने अपना क्वार्टर थ्री के जो बिजनेस है वो हमारे सामने अपडेट करते हुए देखने को मिला। तो वो तो बाजार क्लोज होने के बाद आए थे, तो उस बिजनेस अपडेट के प्रति जो भी बाजार का रिएक्शन है वो बा-, मतलब बाजार को कैसे लगे, तो ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कंपनी ने किस प्रकार के बिजनेस किया क्वार्टर थ्री में, उसके बाद हम अपना ओपिनियन रखेंगे कि हाँ कंपनी के जो इस बार बिजनेस किया हमारे हिसाब से कैसे और कल के दिन किस प्रकार बाजार रिएक्शन दिखा सकता है। तो हम दोस्तों आर्टिकल के ऊपर नहीं जाएंगे, हम सीधा आ जाते हैं एकदम उस टेबल के ऊपर ताकि हमें समझने में बहुत ही आसान हो जाए। तो आप देख पाएंगे फिफ्थ जनवरी को ये अपडेट आया था।
तो आप देख पा रहे हैं अगर आप हेडलाइन को देखोगे, जो कि आपको न्यूज़ चैनल के ऊपर भी देखने को मिल जाएगा, लगभग आपको 22 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलेगा कंपनी के इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और कंपनी ने टोटल 90 स्टोर ओपन किया इस क्वार्टर में थ्री मंथ पे। तो ये तो हो गई हेडलाइन, पर अगर हमें एक्चुअल देखना है कि कंपनी कितने कितने सेगमेंट में किस प्रकार की ग्रोथ दिखा है और कितने कितने सेगमेंट में कंपनी ने कितने नए स्टोर ओपन किया और उसमें से टोटल स्टोर अभी कितने हैं। तो सबसे पहले जो कंपनी के कोर सेगमेंट है ज्वेलरी सेगमेंट, तो उसमें कंपनी के ईयरली बेसिस पे 23% की ग्रोथ है और जो कंपनी ने ऐड स्टोर किया 38 स्टोर कंपनी ने ज्वेलरी सेगमेंट में ओपन किया न्यू स्टोर, और जो टोटल स्टोर है अभी तो लगभग 636 स्टोर है। उसके बाद वॉच एंड वेरेबल्स की बात करें तो कंपनी के 21% ग्रोथ है कंपनी के इनकम में, उसमें लगभग 25% न्यू स्टोर ओपन किया, जो कि टोटल स्टोर है दोस्तों 1076 स्टोर। और आई केयर की बात करें तो 3% ग्रोथ है, अभी तक उन्होंने स्टोर इस क्वार्टर में ओपन नहीं किया, जो पहले स्टोर था 913 हमें उतने ही देखने को मिल रहा है। उसके बाद कंपनी के जो इमर्जिंग बिजनेस है उसमें 24% ग्रोथ है, 11 स्टोर इस बार ओपन किया और जो टोटल स्टोर है 62 के आसपास। तो बहुत इसने और भी बाकी कार्ट लेन की बात करें तो 31% ग्रोथ है, 16 स्टोर इस बार उन्होंने ओपन किया और जो टोटल स्टोर है वो लगभग 262 के आसपास। तो हर एक सेगमेंट में अगर हम बात करें टाइटन कंपनी हमेशा की तरह इस बार भी बहुत ही इसने कमाल के प्रॉफिट दिखाया। तो क्या इस नंबर को या इस क्वार्टर थ्री के बिजनेस अपडेट को क्या कल के दिन क्या बाजार अप्रिशिएट करेगा? क्योंकि आपको पता है कि कंपनी है तो बहुत कमाल की, अपने सेक्टर का ये leading company, maximum market share इन्हीं के पास है, बहुत बड़े ब्लू चिप कंपनी है। बट आपको पता है जो ब्लू चिप या फिर जो लीडिंग कंपनी होता है उनके ऊपर बाजार का बहुत ज़्यादा प्रेशर भी रहता है। छोटी कंपनी हो तो अलग बात है, ऐसी कंपनी से बाजार उम्मीद बहुत करते हैं। अगर उम्मीद के हिसाब से मान लो जो कंपनी ने नंबर दिखाया लॉन्ग टाइम के लिए तो बहुत ही इसने कमाल के नंबर दिखाए, जिसके पास भी है आप बिंदास बने रह सकते हो। क्या वो ये नंबर कल के दिन बाजार को अच्छे लगते हैं या फिर नहीं लगते हैं, तो उस प्रकार के रिएक्शन देखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और अच्छी बात है कि अगर ये नंबर बाजार को कुछ खास ना लगे तो अगर स्टॉक में गिरावट होता है तो जो फ्रेज बाय हैं या फिर जो सोचते हैं कि ये स्टॉक कभी मौका नहीं देता है तो उनके लिए तो एक अच्छे पॉइंट ज़रूर बन सकता है। अगर आप इसके पाँच साल के परफॉर्मेंस को देखोगे तो एक बार जब कोविड में गिरावट होता है तब स्टॉक गिरा था, एक बार जब यहाँ पे गिरा, मतलब जब बाजार में गिरावट होता है तभी ये स्टॉक करेक्शन दिखाता है, अदरवाइज ये स्टॉक एक ही तरफा रैली दिखाता है। जब से लिस्टिंग हुआ एक तरफा, यहाँ गिरावट ज़रूर आएगा बट ये स्टॉक ऑटोमेटिक लॉन्ग टाइम में कम बैक कर ही लेता है। तो कभी भी अगर आपको मौका मिले या फिर अगर आप सोच रहे हो फ्रेज बाइंग करनी है तो बिजनेस अपडेट आ गया तो नंबर भी आ जाएंगे। एक बार नंबर देखना एक्चुअल नंबर कंपनी के कैसे आता है, उसके बाद आराम से इसके बारे में आप अपना विचार कर सकते हो। देन एक और कमाल के स्टॉक की बात करें cdsl लिमिटेड। अगर हम cdsl लिमिटेड की बात करें तो पिछले शॉर्ट टाइम में एक कंसोलिडेशन या फिर एक नेगेटिव परफॉर्मेंस इसने ज़रूर दिखाया होगा। अगर हम एक मंथ की बात करें तो बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स और एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस और ऊपर से आप बोल सकते हो कि एक अच्छे तेज़ी के बाद स्टॉक एक लंबे कंसोलिडेशन में भी है। और जैसे मैंने आपको बता दिया था कि ये लेवल तभी ब्रेक हो पाएगा जब कंपनी के सिर्फ क्वार्टर थ्री के नंबर नहीं आएंगे, वो नंबर स्ट्रॉन्ग भी होना चाहिए। अगर बाजार के हिसाब से नंबर आता है तभी जाके ये 2000 के लेवल ब्रेक होगा। और उसके बाद जो हम सोच रहे थे कि 2250, 2500 या 2800 या फिर 3000 जो लेवल हम अभी से उम्मीद लगा के चल रहे हैं, वो लेवल आराम से स्टॉक ब्रेक करते हुए आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन उसके लिए कंपनी को इस बार भी क्वार्टर टू से भी बेटर क्वार्टर थ्री के नंबर दिखाने पड़ेंगे। तो क्या वाकई इस बार cdsl बहुत कमाल के नंबर दिखा सकता है? देखो जिस प्रकार के बाजार में तेजी आए तो मुझे ऐसा लगता है कंपनी क्वार्टर टू से भी बेटर क्वार्टर थ्री के नंबर प्रेजेंट कर सकता है। और ये तो हो गया शॉर्ट टाइम के हिसाब से। अगर हम लॉन्ग टाइम के हिसाब से बात करें तो लॉन्ग टाइम में दोस्तों अगर किसी के पास cdsl है तो लॉन्ग टाइम ये स्टॉक बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखा सकता है। क्योंकि अगर आप इसके बिजनेस मॉडल को देखा होगा तो कंपनी आपको बताया टोटली एम आई आई में कंपनी काम करते हैं, जो कि मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन, जिनमें बहुत सारी चीज़ें आ जाते हैं, जो कि आप बोल सकते हो कैपिटल मार्केट स्ट्रक्चर में, जो कि प्रोवाइड करता है ऑल मार्केट पार्टिसिपेंट, चाहे वो एक्सचेंज क्लियरिंग कॉर्पोरेशन हो, चाहे जो डिपॉजिटरी मतलब डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट क्यों ना हो, और बाकी यूज़र एंड इन्वेस्टर के बाकी जो भी चीज़ें क्यों ना हो, ये सारी चीज़ें जो cdsl लिमिटेड है वो हमें प्रोवाइड करते हुए देखने को मिल जाते हैं। और जो कंपनी की डिपॉजिटरी है मैं दोस्तों, सो उसमें कंपनी के एक आ, बोल सकते हो 74% के मार्केट शेयर है और केवाईसी में देखोगे तो लगभग 65% के आसपास। और अगर आप इसके सेगमेंट को भी देखोगे तो देख पाएंगे सबसे जो कोर सेगमेंट है तो वो डिपॉजिटरी एक्टिविटी और जो कंपनी के डेटा एंट्री स्टोरेज है उनमें लगभग 20% के आसपास कंपनी की इनकम आता है। लेकिन ये जो कंपनी इस सेगमेंट से इनकम करता है वो भी किसके थ्रू, वो भी दोस्तों जो आप देख पाएंगे अगर आप इसके प्रोडक्ट को देखोगे तो एनुअल चार्जेस कंपनी को मिलता है, जिनमें से कंपनी 27% इनकम जनरेट करता है। ट्रांजेक्शन चार्जेस जिनमें 22% और ऑनलाइन अगर हम बात करें ऑनलाइन डेटा चार्जेस तो उसमें 17% और अदर की बात करें तो 13% के आसपास। ये जो ट्रांजेक्शन चार्जेस है दोस्तों, ऑनलाइन तो चलो वो तो मिलते जाता है, बट जो ट्रांजेक्शन चार्जेस होता है जब जब बाजार में तेज़ी आता है तो बहुत से लोग बाजार में नए जुड़ते हैं और बाजार में अच्छा खासा ट्रेडिंग भी करता है, शॉर्ट टाइम की इन्वेस्टमेंट भी करता है। तो जितने ज़्यादा वो ट्रांजेक्शन करेंगे उतनी ज़्यादा ये कंपनी cdsl एक अच्छे खासा हमें प्रॉफिट या इनकम भी जनरेट करते हुए हमें देखने को मिल जाते हैं। तो अगर हम लॉन्ग टाइम हिसाब से देखें तो कंपनी कमाल के प्रॉफिट देने वाले हैं। और उसी के साथ साथ अभी जो हमारे टोटल मार्केट में कितने डिमांड अकाउंट है, टोटल की बात करें लगभग 14 करोड़ के आसपास। इस 14 करोड़ दोस्तों टोटल डीमैट अकाउंट है और उसमें से भी देखोगे तो cdsl के पास 10 करोड़ से ज़्यादा एक्टिव डीमैट अकाउंट cdsl के पास ही है। मतलब इस टाइम आपने देखोगे जो भी ब्रोकेज जो जितने भी डीमैट अकाउंट है, अगर हम जितने भी डिस्काउंट ब्रोकिंग वाले की बात करें, अगर आप इस टाइम पे किसी भी डिस्काउंट ब्रोकिंग के थ्रू अगर आप अपने डीमैट अकाउंट को ओपन करोगे तो आपका जो डिपॉजिट डिपॉजिटरी रहेगा दोस्तों वो आपको cdsl देखने को मिल जाएगा। मतलब मैक्सिमम चांसेस आपके जो डिपॉजिटरी है वो आपको cdsl देखने को मिलेगा। तो और ये चीज़ें, ये पार्टिसिपेंट अभी तो चौदह करोड़ है, आने वाले टाइम में और भी इंक्रीज होगा। तो ये जो cdsl का डेटा है कि दस करोड़ का डीमेट अकाउंट सिर्फ cdsl के पास ही है, ये आने वाले टाइम में पंद्रह भी होगा, बीस भी होगा, तीस भी होगा। और ये, ये डेटा जितना इंक्रीज होगा उतनी ज़्यादा कंपनी को अच्छे खासे कमाई होगा। और जिसके चलते जो अभी कंपनी के एक साल की इनकम है कितने छः सौ तीस बीस तीस करोड़ के आसपास, जो कि कंपनी बारह मंथ में कमाती है। ये डेटा दोस्तों आने वाले टाइम में इतनी ज़्यादा कंपनी मतलब जितने ज़्यादा लोग बाजार में जुड़ते जाएंगे उतनी ज़्यादा cdsl को अच्छे खासे कमाई होगा। मैं लॉन्ग टाइम के हिसाब से बात कर, और एक टाइम ऐसा आएगा कंपनी तीन तीन मंथ में दो सौ की जगह वो छः सौ सात सौ हज़ार हज़ार करोड़ की इनकम कंपनी सिर्फ थ्री मंथ में कमाएंगे। ये भी दिन आपको लॉन्ग टाइम में देखने को मिल सकता है। तो जिनके चलते किसी के पास भी अगर cdsl स्टॉक है तो बस मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि यहाँ तक ये छः सौ सात सौ परसेंट के जो उसने रिटर्न बना के दिया दो हज़ार सत्रह से छः सात सालों में, ये कुछ भी नहीं, आने वाले फ्यूचर में ये कंपनी वाकई बहुत बड़े कंपनी बन सकता है। पोटेंशियल तो हमें बहुत ही शानदार देखने को मिल जाता है। अगर एन एस डी एल लिस्टेड भी हो जाता है तो भी cdsl को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैक्सिमम डेटा और मैक्सिमम जो कस्टमर है हमें cdsl के पास ही देखने को मिल जाता है। तो फ्यूचर में cdsl कंपनी एक बहुत कमाल की ग्रोथ आपको दिखा सकता है। तो अगर आपके पास है तो अगर आप चाहो तो इन स्टॉक का बहुत ही लंबी अवधि के लिए विचार कर सकते हो, क्योंकि वाकई लंबी अवधि में अगर आपको ये लगता है कि हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट निफ्टी आने वाले टाइम में बीस के चालीस पचास एक लाख भी जाएगा, तो ये कंपनी भी मतलब उन्नीस सौ पे तो ये बिल्कुल भी नहीं रहेगा, इससे कई गुना ऊपर आपको जाते हुए देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहो तो ज़रूर बने रह सकते हो, अगर आपके पास नहीं है तो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर स्टडी कर सकते हो। देन एक और एक स्टॉक bse लिमिटेड, ये भी मार्केट से जुड़ा हुआ है कंपनी है, इसने भी तो देखा जाए पाँच पाँच सालों में हज़ार हज़ार परसेंट के धमाकेदार रिटर्न बना के दिया। अप्स एंड डाउन बीच बीच में ज़रूर रहेगा, बट जैसे मैंने कहा कि लॉन्ग टर्म में जितने ज़्यादा कंपनी आपने देखा कितने आईपीओ बाजार में लिस्टेड हुआ, तो जैसे वो एनएसई या bse एक्सचेंज में लिस्टेड होगा, ये कंपनी अपने एक्सचेंज प्रोवाइड करता है। तो जितनी ज़्यादा काम मतलब बाजार में कंपनी जुड़ते जाएंगे, नए आईपीओ आता जाएगा, तो इन कंपनी को फ़ायदा होगा। और खास करके फ़ायदा तब होगा जब बाजार में तेज़ी है। इनके चलते आपने देखा, और हाल ही में इस कंपनी ने तो अपना चार्जेस भी इंक्रीज़ किया, तो डेफिनेटली इसका फ़ायदा कंपनी को लॉन्ग टाइम में भी ज़रूर मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। कंपनी बहुत अच्छी है, बट जिन्होंने टॉप पे खरीदा होगा पच्चीस सौ छब्बीस सौ के आसपास, बस उनको अभी प्रॉब्लम हो रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा स्टॉक इसी प्रकार से चलते हैं। कभी अगर बाजार में कभी गिरावट होता है तो स्टॉक में ईजिली आपको थर्टी परसेंट की भी डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। तो वो भी चीज़ें आपको होल्ड या उन चीज़ों को भी झेलना आपको आना चाहिए। बट लॉन्ग टाइम के हिसाब से देखा जाए तो cdsl के साथ साथ bse लिमिटेड भी लॉन्ग टाइम में और भी आपको अच्छा करते हुए देखने को मिल सकता है। बट अभी किसी को डिसीजन लेनी है तो अभी नंबर का सीजन है, एक बार नंबर देखना, आराम से इसके बारे में आप अपना डिसीजन ले सकते हो। देन एक ऐसा स्टॉक फ्रैंकलिन इंडस्ट्री, अगर हम फ्राइडे के दिन की बात करें तो एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस था। बाकी सिक्स मंथ में देखोगे तो लगभग ढाई सौ परसेंट की तेजी और मैक्सिमम सेम आपको इस लेवल से ज़्यादा तेजी देखने को मिल जाएगा। क्यों? हाल ही में कंपनी ने वन टू टेन का स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया, तब से स्टॉक रॉकेट बना और उसके दोस्तों एक्सटेट भी निकल के आ चुका है ग्यारह जनवरी। उससे एक दिन पहले अगर स्टॉक को खरीदते हो तो इस चीज़ के लिए एलिजिबल हो जाओगे, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। अगर आप अच्छे स्टॉक के साथ।